हेलो फ्रेंड्स, मैं सुजीत कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel S Kumar gardening. तो देखिए, ये मेरे कुछ गुलाब के पौधे हैं और इनकी प्रूनिंग आज मैं कर रहा हूँ। तो प्रूनिंग का क्या लाभ मिलेगा और आपको भी गुलाब की प्रूनिंग इस समय कर देनी चाहिए। पुरानी सभी ब्रांचेस जिन पे नई ग्रोथ ना हो, नई ग्रोथ को छोड़ के लगभग सभी पुरानी ब्रांच सूखी ब्रांचेस को आपको कट कर देना है। हार्ड प्रून लगभग कर देना है ताकि इस पर नई ग्रोथ स्टार्ट हो सके और क्योंकि नई ग्रोथ जो होती है उस पर ही फ्लावरिंग आती है और इस समय यदि आप इसकी प्रूनिंग कर देंगे तो आपको अपने गुलाब के पौधे पे नई नई ब्रांचेस का डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। लगभग एक हफ़्ते पहले मैंने इस पर गोबर खाद और हल्का सा बोन मील पाउडर दिया है। एक हफ़्ते पहले देने का फ़ायदा ये होगा कि आपका पौधा अचानक से शौक में नहीं जाएगा, क्योंकि डायरेक्ट यदि आप इसकी प्रूनिंग कर देते हैं तो हो सकता है आपका पौधा ग्रोथ उतनी सही ना करे। एक हफ़्ते पहले मैंने इस पर गोबर खाद और बोन मील दोनों का मिक्स मिला के और दिया है और आज मैं एक हफ़्ते बाद इसकी प्रूनिंग कर रहा हूँ। और थोड़ा केमिकल fertilizer का भी प्रयोग करेंगे, क्योंकि नेचुरल fertilizer से उतने पोषक तत्व तो हमारे फ्लावरिंग प्लांट को नहीं मिल पाते। तो क्या डालूँगा वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो देखिए, इस तरह आपको लगभग सभी पौधों की हार्ड प्रूनिंग कर देनी है, गुलाब के जितने भी पौधे हों। और जहाँ से इसकी ग्रोथ स्टार्ट होती है, नीचे का पौधा पूरी तरह से साफ़ कर देना है, सभी ब्रांचेस और सूखी पत्तियों को हटा देना है, क्योंकि ऐसा करने से हवा का संचार बढ़िया होगा पौधे के आसपास और किसी भी तरह का फंगस इत्यादि का अटैक नहीं होगा। तो और किसी खुरपी इत्यादि की सहायता से देखिए मैं इसकी गुड़ाई कर रहा हूँ और इसी तरह आपको भी करना है। यदि खाद आपके पास ना हो तो आपके पास जो चाय बनाते हैं उस चाय पत्ती को अच्छे से धो के सुखा के उसका भी प्रयोग आप बेहतर फ्लावरिंग के लिए गुलाब में कर सकते हैं। तो देखिए, लगभग सभी ब्रांचेस को मैंने पुरानी जो भी थी और नई ग्रोथ को छोड़कर कट कर दिया है और एक पौधा और है, इसको भी हार्ड प्रून मैं कर रहा हूँ। प्रूनिंग का एक फ़ायदा हमें ये मिलता है कि इससे नई शाखाएँ डेवलप होती हैं। पुरानी ग्रोथ जो होती है वो आपकी नई शाखाओं के डेवलपमेंट में रुकावट पैदा करती है, इसीलिए अपनी लगभग सभी पुरानी ग्रोथ को मैं कट कर रहा हूँ और कुछ ही समय में लगभग एक महीने के अंदर ये पौधे पूरी तरह से हरे भरे व स्वस्थ हो जाएंगे और उनसे हमें बेहतर फ्लावरिंग मिलेगी। तो यदि आपके पास भी गुलाब के पौधे हैं तो इस समय बेहतर सीज़न है क्योंकि बा, बारिश का मौसम लगभग चालू हो गया है और आपको लगभग सभी पौधों को हार्ड प्रून कर देना चाहिए, जिससे आपकी गुलाब के पौधे में नई शाखाओं का निर्माण सृजन हो सके। तो देखिए इस तरह सभी शाखाओं को मैंने कट कर दिया है। अब मैं इस पर कुछ केमिकल खाद का भी प्रयोग करूँगा, वो भी आपको बताऊँगा कि किन केमिकल खाद का प्रयोग आप कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि एक हफ़्ते पहले मैंने इस पर गोबर खाद और बोन मील का मिक्सचर बना के डाला है। तो आपके पास बोन मील ना हो तो गोबर खाद का प्रयोग आप करें और कुछ केमिकल fertilizer का भी प्रयोग आपको बेहतर फ्लावरिंग और ग्रोथ के लिए करना पड़ेगा, क्योंकि सिर्फ नेचुरल fertilizer से इस पे बेहतर ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिल पाएगी। तो इस तरह आपको गुड़ाई, इसकी गहरी गुड़ाई कर देनी है एक बार। सूखी ब्रांचेस और पत्तियाँ जो भी हैं उन सभी को छांट के अलग कर देना है अपने पौधे के पास से। देखिए इस तरह। तो सभी सूखी ब्रांचेस और पत्तियाँ मैंने अपने गमले से हटा दी हैं। ये देखिए, ये वे कट्स ब्रांच हैं जिनको मैंने काट के अपने पौधे से अलग किया है। तो इसी तरह आपको भी करना है। तो कुछ पौधे में पत्तियाँ आपको पीली दिख रही होंगी, तो इनको बेहतर ग्रीन हो जाएं इसके लिए हम क्या डालेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। आप वीडियो में बने रहें। तो इसके लिए खाद हम क्या डालेंगे, तो देखिए ये डीएपी के कुछ दाने, लगभग 20 से 25 या 30 दाने आपको अपने प्रत्येक गमले में डाल देना है। देखिए मैं डाल रहा हूँ। और इसके अलावा एक और fertilizer मैं अपने पौधे में डालूँगा, वो भी आपको बता रहा हूँ। तो इस तरह आपको इसकी हल्की गुड़ाई कर देनी है खाद डालने के बाद। तो पौधों में बेहतर हरापन दिखाई दे इसके लिए आप मैग्नीशियम सल्फेट थोड़ी सी मात्रा में लगभग 3 से 4 ग्राम प्रत्येक गमले में आप दे दें। मैग्नीशियम सल्फेट बेहतर ग्रोथ और पौधे को ग्रीन बनाने में सहायक होता है, इसकी ग्रोथ बेहतर हो इसलिए। तो मैंने डीएपी के कुछ दाने डाल के और गमले की मिट्टी में उसको अच्छे से मिला दिया है। अब हम इस पर थोड़ा सा मैग्नीशियम सल्फेट डालेंगे, उसको आप लिक्विड के रूप में घोल के भी डाल सकते हैं और यूं ही गमले में डाल, क्योंकि यह घुलनशील होता है और पानी डालते ही जल्दी से घुल जाता है।
तो देखिए मैंने ले लिया है मैग्नीशियम सल्फेट। इसकी थोड़ी सी मात्रा दो से तीन ग्राम लगभग आप ले लीजिए, चाहे पानी में घोल के आप डाल सकते हैं या यूँ ही पौधे पे डायरेक्ट डाल सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता और बेहतर ग्रोथ में सहायक होता है, सूक्ष्म पोषक तत्वों से भरपूर। तो इतनी सी मात्रा आपको देखिए, इतनी सी लगभग सभी पौधों में गुलाब के डाल देना है। और डालने के बाद इसकी थोड़ा मिट्टी को मिक्स कर देना है मिट्टी में और हल्का सा पानी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है ताकि इसका पानी गमले से बह के बाहर ना निकले। तो आई होप मेरे द्वारा rose plant के विषय में यह दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करिए, कमेंट करिए, अपने गार्डनिंग लविंग दोस्तों के साथ शेयर करिए। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करिए ताकि मेरे द्वारा दी गई ऐसी ही रोचक व जानकारी प्रद वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलता रहे। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।